Hello friends, welcome to Knowledge Mall. आज के वीडियो में रोजाना की तरह हम लोग देखेंगे बिहार दरोगा एसआई के लिए 40 क्वेश्चंस का सेट, जिसमें कि GK, GS and current affair के क्वेश्चन मिक्स होते हैं। वीडियो को आगे करने से पहले पिछली वीडियो का जो क्वेश्चन था लास्ट में, वो मैं उसका आंसर बता देती हूँ। काफ़ी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही बताया है। तो इसका जो क्वेश्चन था कि किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा option number B, Warren Hastings. Warren Hastings पर ही महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था। ये 1787 में भ्रष्टाचार के मामले में उस पर महाभियोग चलाया गया, लेकिन आ, काफ़ी लंबे समय तक, काफ़ी लंबे समय के बाद जो है परीक्षण के बाद 1795 में अंततः उन्हें बरी कर दिया गया था। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज का टेस्ट। पहला जो क्वेश्चन दिया गया है कहता है कि 1907 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सूरत के वार्षिक अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? यानी कि 1907 में जो सूरत अधिवेशन हुआ था उसके अध्यक्ष कौन थे? आंसर हो जाएगा इसका option number D, Raas Bihari Ghosh. 1907 के सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष थे रास बिहारी घोष और इसी में जो है कांग्रेस का विभाजन नरम दल और गरम दल दो दलों में हो गया था। अगला क्वेश्चन के निम्न में से कौन भारतीय क्रांति की मां कहलाती है? आंसर हो जाएगा इसका option number C, madam Bhikaji Rustom Cama, या मैडम भिकाजी कामा भी इसे कहते हैं। मैडम भिकाजी कामा जो है पहली महिला थी जिन्होंने इंटरनेशनल असेंबली में भारत का ध्वज फहराया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि संविधान का कौन सा भाग सबसे बड़ा है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, पांचवा भाग। संविधान का पांचवा भाग सबसे बड़ा है। यह जो है अनुच्छेद बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि निम्न में से कौन आर्थ्रोपोडा का उदाहरण है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, तिलचट्टा। तिलचट्टा जो है आर्थ्रोपोडा का उदाहरण है। आर्थ्रोपोडा के अंतर्गत जैसे कि टिड्डा, मधुमक्खी, झींगा, बिच्छू, तिलचट्टा, तितली, ये सारे के सारे आते हैं। घोंघा आता है, ये आता है मोलस्का के अंतर्गत। मोलस्का के अंतर्गत आपका आ जाएगा ये कटल फिश, जिसको कि कहते हैं हम लोग सीपिया, ये भी मोलस्का के अंतर्गत आता है, जबकि समुद्री घोड़ा जो है कॉर्डेटा के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन है अगला कि poverty and un British rule in India निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी पुस्तक है? आंसर हो जाएगा इसका option number D, Dada Bhai Naoroji के द्वारा। इस पुस्तक को जो है राष्ट्रीय आंदोलन का बाइबल भी कहा जाता है। तो याद रख लीजिए, poverty and un British rule in India के लेखक कौन है? दादा भाई नौरोजी। अगला क्वेश्चन कि सौर मंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी किस ग्रह पर स्थित है?
आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, मंगल ग्रह पर। सौर मंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी जो है वो मंगल ग्रह पर है। मंगल ग्रह पर, ग्रह पर जो ज्वालामुखी है जो सबसे बड़ा है उसका नाम है ओलिम्पस मैसी ज्वालामुखी। अगला है क्वेश्चन कि सरकारी बजट पेश करने की तारीख कौन तय करता है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति। की सरकारी बजट पेश करने की तारीख राष्ट्रपति द्वारा तय किया जाता है। नेक्स्ट है, चकमा शरणार्थी का संबंध है किससे, कौन से देश से? आंसर हो जाएगा इसका option number D, sorry B, Bangladesh से। चकमा शरणार्थी का संबंध जो है बांग्लादेश से है। अगला है क्वेश्चन कि भारतीय प्रायद्वीप की कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, ताप्ती नदी। भारतीय प्रायद्वीप में जो है नर्मदा और ताप्ती ये दोनों के दोनों नदियां डेल्टा नहीं बनाती, तो चूंकि इसमें नर्मदा ऑप्शन में नहीं है तो आंसर आपका केवल हो जाएगा ताप्ती। नेक्स्ट है, एकांकागुआ किस पर्वत की सर्वोच्च चोटी है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, एंडीज पर्वत। एंडीज पर्वत की सर्वोच्च चोटी का नाम क्या है? एकांकागुआ। अगला है क्वेश्चन कि भारत संविधान की किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, पांचवी अनुसूची में। कि पांचवी अनुसूची में जो है सारे यानी कि विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध दिए गए हैं। अगला है क्वेश्चन कि फीफा फुटबॉल विश्व कप 2018 का विजेता देश कौन है? आंसर हो जाएगा इसका option number B, France. FIFA football विश्व कप 2018 का विजेता देश जो है फ्रांस रहा और इसकी जो मेजबानी की गई थी वो रूस में की गई थी। इसमें उप विजेता जो रहा वो क्रोएशिया रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि जेंद अवेस्ता किस धर्म से संबंधित पवित्र ग्रंथ है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, पारसी। कि जेंद अवेस्ता जो है पारसी धर्म से संबंधित पवित्र ग्रंथ है। नेक्स्ट है कि 2011 की जनगणना के अनुसार वह राज्य जिसके जिसका जनसंख्या घनत्व तो सर्वाधिक है वो कौन सा है, आपको बताना है। इसमें सारे ऑप्शन में दो दो राज्यों का ऑप्शन है तो आपको दोनों को देखते हुए बताना है। आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, बिहार और पश्चिम बंगाल। 2011 की जो जन जनगणना हुई उसमें सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य एक नंबर पे आता है आपका बिहार, दूसरे नंबर पे पश्चिम बंगाल, फिर आता है केरल और यूपी। तो इस तरीके से अगर आप याद रखते हैं तो आपके ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको आंसर कलर करना होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा गैर संवैधानिक निकाय है?
आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, केंद्रीय सूचना आयोग। केंद्रीय सूचना आयोग जो है गैर संवैधानिक निकाय है, बाकी राज्य लोक सेवा आयोग, वित्त आयोग, निर्वाचन आयोग ये सब संवैधानिक निकाय हैं। नेक्स्ट है कि किताब उल रेहला पुस्तक के लेखक निम्न में से कौन था? आंसर हो जाएगा इसका option number D, Ibn Battuta. Ibn Battuta के द्वारा ही ये लिखा गया था किताब उल रहला। इब्न बतूता जो है मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था और रेहला में उसके यात्रा का ही वर्णन किया गया है। क्वेश्चन है नेक्स्ट के निम्न में से किसे न्यूक्लियॉन कहा जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को संयुक्त रूप से न्यूक्लियॉन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत के नए वायुसेना अध्यक्ष सितंबर 2019 में किसे नियुक्त किया गया? आंसर हो जाएगा इसका option number C, Rakesh Kumar Bhadauria को। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि भारत के नए वायुसेना अध्यक्ष जो बने राकेश कुमार भदौरिया, उन्होंने किसकी जगह ली? तो आपका आंसर हो जाएगा वी एस धनोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन के अनुच्छेद 368, 368 का संबंध किससे है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, संविधान संशोधन से। अनुच्छेद 368 का जो संबंध है वो संविधान संशोधन से संबंधित है। नेक्स्ट है कि बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, उनका गृह त्याग। गृह त्याग करने की घटना को महाभिनिष्क्रमण के रूप के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि स्वच्छ सर्वेक्षण 2019 में बिहार का कौन सा जिला सबसे शीर्ष स्थान पर रहा? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, मुंगेर जिला। अगला है कि कौन सा नृत्य केवल पुरुष कलाकारों द्वारा किया जाता है? आंसर हो जाएगा इसका option number C, Kathakali. Kathakali जो है केवल पुरुष कलाकारों के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में विनाशकारी मदर ऑफ ऑल बम का निर्माण किया है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, चीन ने। चीन ने जो है विनाशकारी बम मदर ऑफ ऑल बम का निर्माण किया है। नेक्स्ट है कि किस नदी को नेपाल में शालिग्राम तथा नारायणी की संज्ञा दी गई है?
आंसर हो जाएगा इसका option number B, Gandak. Gandak नदी को जो है नेपाल में शालिग्राम और नारायणी के नाम से जानते हैं। अगला है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से निम्न में से मतलब जो भी महाद्वीप है, कौन से महाद्वीप से होकर भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा तीनों रेखाएं जो है गुजरती है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका महाद्वीप से होकर भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा ये तीनों रेखाएं गुजरती है। अगला है क्वेश्चन कि निम्न में से किस देश में जलवायु परिवर्तन के खिलाफ महिलाओं ने बर्थ स्ट्राइक नामक अभियान आरंभ किया है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, ब्रिटेन में। और इसमें एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि 2019 में जलवायु आपातकाल, ठीक है, जलवायु आपातकाल लागू करने वाला प्रथम देश कौन है? तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ब्रिटेन ही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि अटल पेंशन योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें सारे ऑप्शन वीडियो को पॉज करके आप अच्छे से पढ़ लीजिए और फिर आप इसका आंसर दीजिए। आंसर जो है इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केवल एक और तीन सही है। एक में क्या है कि यह एक न्यूनतम गारंटीड पेंशन योजना है जो कि मुख्य रूप से असंगठित क्षेत्रों के मजदूरों को लक्ष्य बनाता है या उन्हें यह प्रावधान देता है। तीसरा है क्या अभिदाता की मृत्यु के पश्चात उसकी जो जीवन साथी है उसको आजीवन पेंशन की समान राशि गारंटीड रहती है। दो नंबर ये आपका बिल्कुल गलत है कि परिवार का केवल एक ही व्यक्ति इस योजना में शामिल हो सकता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्वेश्चन है अगला कि हाल ही में जम्मू कश्मीर में मैत्री पुल आम लोगों के लिए खोला गया है, यह पुल किस नदी पर बनाया गया है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, सिंधु नदी। मैत्री पुल जो है सिंधु नदी पर बनाया गया है और यह लेह में भारतीय सेना के जवानों के द्वारा बनाया गया यह पुल है। यह लगभग 260 फीट लंबा है और इसे 40 दिनों में बनाया गया है। नेक्स्ट है कि किसी राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति संविधान के अनुच्छेद डैश में है, इसकी किस अनुच्छेद में वर्णित है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 155 में। अनुच्छेद 155 में राज्यपाल की नियुक्ति का आ, मतलब वर्णन है और राज्यपाल की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी, ये वर्णित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि 1899 में हुए मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? आंसर हो जाएगा इसका option number C, Birsa Munda. Munda विद्रोह का नेता कौन था? तो बिरसा मुंडा। बाकी सिद्धू कानू जो है संथाल विद्रोह के प्रमुख नेता थे। नेक्स्ट है कि कला की किस शैली को ग्रीक बौद्ध शैली की संज्ञा दी गई है?
आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, गंधार शैली। गंधार शैली को जो है ग्रीक बौद्ध शैली की संज्ञा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि शिवाजी का उत्तराधिकारी कौन था? आंसर हो जाएगा option number B, Sambhaji. Shivaji का उत्तराधिकारी संभाजी था। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित विद्वानों में से कौन सर्वप्रथम भारत आया था? आंसर हो जाएगा इसका option number D, Fahien. Fahien जो है आ, सर्वप्रथम भारत आया था और ये जो है आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में। अगला है क्वेश्चन कि ब्यूनस आयर्स निम्न में से किस नदी के किनारे बसा हुआ है? आंसर हो जाएगा इसका option number C, La Plata. La Plata नदी के किनारे ब्यूनस आयर्स जो है बसा हुआ है। नेक्स्ट है बोरोबुदुर स्तूप कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा इसका option number B, Java. Borobudur जो है इंडोनेशिया के मध्य जावा प्रांत में स्थित है और यह विश्व का सबसे बड़ा प्राचीन बौद्ध विहार है। अगला है क्वेश्चन कि भारत के किस व्यक्ति को भारत में चलाए गए स्वच्छ भारत मिशन के लिए Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड से सम्मानित किया गया? आंसर हो जाएगा इसका option number A, Narendra Modi को। नेक्स्ट है जीएसटीएन का विस्तृत रूप क्या है? तो आप फिर से वीडियो को पॉज करके अच्छे से सारे ऑप्शन को देख लें और फिर इसका आंसर बताएं। आंसर हो जाएगा इसका option number C, goods and service tax network, GSTN का विस्तृत रूप है। अगला है क्वेश्चन कि क्यूबा की मुद्रा क्या है? आंसर हो जाएगा इसका option number A, Cuban peso. Cuba की मुद्रा क्या है? तो क्यूबन पेसो। नेक्स्ट है राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति किस देश के संविधान से ली गई है? आंसर हो जाएगा इसका option number C, Ireland. Ireland के राष्ट्रपति का जो निर्वाचन की पद्धति है वो आयरलैंड के संविधान से ली गई है। क्वेश्चन है अगला कि वर्ष अठारह सौ बेरासी 1882 में एक प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया जिसे कि स्थानीय स्वशासन का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। यह प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? आंसर हो जाएगा इसका option number B, Lord Ripon. अठारह सौ बेरासी में जो प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था जिसे कि स्थानीय स्वशासन का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, तो यह किसके द्वारा प्रस्तुत? तो लॉर्ड रिपन हो जाएगा इसका आंसर। और इन्हें जो है स्थानीय स्वशासन का जनक भी कहा जाता है।
तो ये थे आज के 40 क्वेश्चंस के सेट। आई होप कि आप सबों का टेस्ट अच्छा रहा होगा। और हाँ, आज का रहा ये क्वेश्चन जिसका क्या आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन क्या है कि एक डिग्री देशांतर की दूरी तय करने में पृथ्वी को कितना समय लगता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको इनमें से आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। और हाँ, जितने भी क्वेश्चन ये दिए गए हैं इन सारे की pdf आपको हमारे वेबसाइट पे दे दी जाएगी और वेबसाइट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहाँ से आप अगर जो फर्स्ट टाइम मान लिया जाए वीडियो को देख रहे हैं तो अब तक जितने भी सेट हुए हैं उन सारे सेट की pdf आपको वहाँ पे मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो please like, comment and share करना ना भूलें।